हीर कि का पितांजी पितांजी फितांजी निटर्चारा हम बच्छा जंगली हाथी यहां पना घंञति नाउने यहां को बताना चाहते थे कि हमारे बेटे आदित्य को जूट बोलने की बड़ी गंदी आदत पड़ गई है कितनी भी कोशिश के लिए पर या जाती नहीं है आपे काम कीजिए आप अदित्य को हमारे पास इस महल में कुछ दिनों के लिए छोड़ दीजिए और देखिए कि उनकी जूट बोलने की आदत हम यू यू गायब करवा देंगे वह बच्छा है ना अदित्य हां वह सुबह से गायब है क्या हरे आप मादव सिंग जी आप लोग यहां तो ख़बर आप लोगों तक पहुंची गई है देखे हम मौफी चाहते हैं हम शर्मिंदा है कि आपका बेटा यहां हमारे महल से गायब हुआ है जा बना हादित्य कहीं ही नहीं गए है वो इसी महल में कही है मादव जी आपके इस कश्मीर के रियासत के कश्मीरी सेब देखकर मन कर रहा है कि आपके साथ कश्मीर चले पेड़ पर चड़ें और वहां बैटकर एक-एक सेब तोड़कर खाएं यह आपको इतनी हसी क्यों आ रही है आपको क्या लगता है हम पेड़ पे नहीं चड़ सकते आलम बना आपका हमारे कश्मीर में स्वागत आयो और आकर किस तरग वासी हो चाहिए यह क्या तरीका है बात करने का मादव जी स्वारगवासी हो जाएं मतलब आप चाहते हैं हम आपकी रियासत में और आकर मर जाएं ने जहां बना आप आप समझे ने देखे क्या है कि हमारे कश्मीर को स्वारग का अब आप वहां पर आएंगे कुछ वक्त गुजारेंगे तो कुछ वक्त के लिए स्वारगवासी हुए मैं मैं अइंगे से यहिय। चुटकुला सुनाजा अपने हम भी यहां पर कई चुटकुले सुनाते हैं सब पस्ते सारे के सारे यह कंछ आइंगे शेव भी कश्मीर के लिएक पिजृत जी पिता जी पिता जी हमें बच्चा ये दो जंगली हाती हमारे पीछे बढ़े वो दोनों इदर ही आ रहे हैं जंगली हाती हमारे महल में जंगली हाती कहां से आ गए ये क्या कर रहे हैं आप जहांपना हाती ऐसे ही तो बोलते हैं वो कैसे बोलते हैं हमें पता है वो जानने की ज़रूरत नहीं है हमें लेकिन हमारे महल में कहां से आए जंगली हाते हैं सिपाईयों जाओ जाओ जाके पकड़ो जंगली हातियों को जो अरे हाती वहाँ हैं सब के सब काम चोर डर पोक जब महल का मुख्य दौर बंद है तो जंगली हाती अंदर आएंगे कैसे अरे लेकिन बच्चा कह रहा है कि जंगली हाती इसके पीछे बड़े हैं पीता जी वह दोनों आ गए अब छूपा लीजे का है अजित्य बेटा ये दोनों सलीम वासू हैं सलीम और वासू आपने हमसे जूट क्यों कहा कि आपके पीचे जंगली हाती पड़े हुए ये दोनों तो गधे हैं हम जूट नहीं बोलते अगर इन दोनों की जगे वागे हाती होते तो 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 क्या कोई बात दी अब हम भागेंगे और आदित्य हमें पकड़ेगा है ना अदित्य है जहां पना हम आपको बताना चाहते थे कि हमारे बेटे आदित्य को जूट बोलने की बड़ी गंदी आदत पड़ गई है कितना भी समझाले पर यह आदत जाती नहीं है है ना रानी जी जी हां जी हां राजा जी जहां पना प्यार से डरा के धमका के हम हर तरह का प्रयास कर चुके हैं कि इसकी जूट बोलने की आदत छूट जाए हाला कि हमसे प्यार बड़ा करता है एक पल के लिए अगर हम दूर हो जाए तो रोना शुरू कर दें जहां पना जूट इसकी आदत में इतना शुमार हो चुका है कि इसका उस पर जैसे काबू ही नहीं रहा है है ना ना जी जी हां जी हां राजा जी मादव जी बच्चे को समझने के लिए उसके मनों विज्ञान को समझना बहुत जरूरी है आप एक काम कीजिए आप अधित्य को हमारे पास इस महल में कुछ दिनों के लिए छोड़ दीजिए और देखिए कि उनकी जूट बोलने की आदत हम यूँ यूँ गायब करवा देंगे रहने दीजे जहां पना इतना आसान नहीं है बड़ा मुश्किल है मुश्किल यह क्या कह दिया आपने यहां पर अकबर है बीरबल है वहां कुछ मुश्किल नहीं है क्योंकि हर मुश्किल का हल अकबर बीरबल ठीक है जहां पना यदि आपको इतना विश्वास है तो हम आदित्य को कुछ दिन के लिए यही छोड़ जाते हैं एक ना रानी जी जी हां जी हां राजा जी तो ठीक है फिर हो जाए है ना एना पीरबल जी जी हां जी हां जापना जी अधित्य बेटा खाना आपका इंतजार कर रहा है खाना खालीजी नहीं जी नहीं खाना उज़े अपने मा पिताजी के पास जाना है बस एक बार आपके जूट बोलने की आदत आपका पीछा छोड़ दे उसके बाद आपके मा पिताजी को हम यहीं बुला लेंगे और अगर आ तो आपको कोई नहीं डाटेगा क्यों डाटेगा सब आपकी तारीफ करेंगे तालियां बजाएंगे आपके लिए तालियां सच हां सच अगर हम सच बोलेंगे तो आप नहीं डाटेंगे अरे क्यों डाटेंगे ठीक है आपका पेटे ना एकदम तम मुझे सा लगता है सच हुआ只क लिए हाफ मैं पर बलकर तालियां बजेंगे तालिया सच बोलेगे तो तालियां बजेंगे और कोई नहीं डाटे गां aur एक और सच बोलें आपके वाल में आ बोलों अब जब चलते हैं तो ऐसा लगता है कि तर्बुश बुड़क रहो है वाँ वाँ वीटा वा एक हो सच का आपने जच कहने पर तालिया बचती है तालिया हमारे बारे में बहुत हो गया आप अपनी जिन्दगी में सच बोलते रा किजिए हमारे बारे में टाफिये नहीं हम सची बोलते रहते हम जूट नहीं बोलते हो अब अबा हुजूर ये सब छोड़िये हम आदित्ती को एक ऐसी चीज दिखाएंगे जिसे देखने के बाद ये कभी जूट नहीं बोलेगा ओहो जाये चीज दिखाईए शॉही खून है हम ये सब को पता इसमें दिखाने देखो आदित्ती बेटा जो इंसान जूट बोलता है उसे खुदा जानवर बना देता है ये दोनों भी बहुत जूट बोलते हैं इसलिए खुदा ने इन्हें कववा और घदा बनाना शुरू कर दिया है और जल्दी ये पूरे कववे और घदे बन जाएंगे हमारे मा और पिता जी भी भहुत जूट बोलते हैं या भगवान जी उनको भी जानवर बना देंगे आपके अलावा आपके माता पिता भी जूट बोलते हैं वो क्या जूट बोलते हैं यह इकी हम जूट बोलते हैं कि निकव में कई गे तुम लोग एक काम नहीं कर चकते जाओ उस बच्चे को ढूंडो गूम के लाना आरे वाइसा वाइसा क्यों चिल ला रहे आप पहना वह बच्चा है न अदित्य हाँ वह सुबह से गायव है क्या बच्चा गायव है हाँ रानी सहभा मेर अदित्य का जल्दी पढ़ो अदित्य लिखता है हम अपने माता पिता की बिना नहीं रह सकते और आप लोग हमें उनके पास नहीं भेजेंगे इसलिए हम यहां से भाग कर अपने माता पिता के पास जा रहे हैं हमारे माता पिता को खबर कर दीजे के हम भाग गया हमारी मदद करने के ल चाहिखून है हम, भला हम उसकी भागने में मदद क्यों करेंगे? हाँ, मुझे मता है, मैंने भी मदद नहीं की हाँ, हम तीनों ने कुछ भी नहीं किया है, बिर्बल और सलीम की अप्पु अभी पुरानी मस्जिद कहें, नमाज पढ़ने उँ हाएंगे, तो हम उने क्या जवाब देंगे? आरे, हो आप बिर्बल ये तक-टक करना बंद करो, और मुझे गुमाओ हाँ, हाँ, नहीं से हबोब और ए, जाके गुमाना मुझे सोच लिया हाँ, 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 सोच लिया सोच लिया ना? सोच लिया, सोच लिया अच्छा है, अब बच जाएंगे बस बहुत हो गया मुरगा बनके खड़े रहिये आप दोनो और हमें यह मत बताएं के बच्चा सच बोल रह था या जूट बोल रह था लेकिन गायब तो हमारे महल से हुआ है ना उस बच्चे की जिम्मेदारी किस पर थी? हम पर थी पर आप लोगों ने उस बच्चे के भागने में उसकी मदद की हमने नहीं भगाया हमें छोड़ दीजिये मुरगा बनके खड़े रहिये आप और रानी साहबा आप इन दोनों का साथ देंगी इसके हमें बिल्कुल भी उमीद नहीं थी अरे जहापना हमारी बात बस बीरबल हमें किसी की और कोई बात नहीं सुननी है जहापना हमने और किसी की कोई बात हमें नहीं सुननी है जहापना आदित्ति के बारे में ही है आ तो कहिए जहाँ पना हमने पूरे रियासत में नाका बंदी कर दी है उसे जगए जगए ढूड़ा जा रहा जहाँ पना यह तो अच्छी बात है लेकिन अगर मादप सिंग जी आप लोग यहाँ तो खबर आप लोगों तक पहुंची गई देखे हम मौफी चाहते हैं हम शर्मिंदा है कि आपका बेटा यहाँ हमारे महल से गायब हुआ जा बना अधित्य कई नहीं गए वो इसी महल में कई पिरवाल यह कैसी बातें कर रहे हैं आप महल का चपा चपा ढूंड लिया गया है अब तक तो किसी को नहीं मिले आपने ख़त पड़ा नहीं उनका उसी ख़त से हमें शक हुआ कि आदित्य इसी महल में छुपे हुए ख़त में आदित्य ने लिखा था कि उनके भागने की सूचना उनके माता पिता तक पहुचा दी जाए जब उन्हे बात कर माता पिता के पास ही जाना था तो फिस सूचना देने की क्या आवश्चक्त आप पापक ही सायए फिर उसने ऐसा क्यों लिखा 되고 कि आदित्य आपने माता पिता से मिलना चाहते थि वो जानते थे के उनके गाया भोनी की खबर हम उनके माता-पिता तक पहुच आएंगे और उनके माता-पिता दोड़े-दोड़े हमारे इस महल में चले आएंगे जी हाँ जहाँ पना जैसे हमें बीरवल जी ने सुचित किया आप जी हाँ जए जगात जाये हम पौरन से पहले आ गई है ना हना रानी जी जी हां जी हां राजा जी जा पना हमने इनके आने का शोर पूरे महल में करवा दिया देख अभी आधित्य भी आते ही होंगी मा पिता जी कहां चले गए थे आधित्य आप इस महल में चुपे थे ना तो फिर आपने खत में जूट क्यूं लिखा कि आप भाग रहे हैं जूट क्यूं बोला बेटा हम जूट नहीं बोलते हैं अगर हम वाकरी में भाग जाते तो हुआ बच्चे और हमारे बारे में ऐसा क्यूं का कि हमने तुमारी भागने में मदद की हम जूट नहीं बोलते हैं अगर आप तीनों भागने में हमारी मदद करते तो अप्बा वजूर्ण आप तो हमें मुर्गे से इंसान मना दीजिए अरे इतनी देर तक तो कोई मुर्गा भी मुर्गा बनके खड़ा नहीं रह सकता नहीं हाँ पूपू अपक्या आप अंडों की रहा देखरे हो गया हम अंडे नहीं दे सकते अरे आप मुर्गे हैं मुर्गा नहीं दिमाग हो जाईए हो जाईए आप लोग सीदे खड़े हो जाईए रानी साहिबा हम आप से मौफी मांगना चाहेंगे हमने आप पर भी शक किया मिलते है थोड़ी देर में कक्ष में मिलते है रानी रूपमती जी अब आप भी आदित्य के साथ जाकर में मान कक्ष में आराम कीजिए जीज़दी मादव सिंग जी हम मौफी चाहते हैं आपके बेटे की जूट बोलने की आदत हम छुड़वा नहीं पाए अब आप अपने बेटे को अपने साथ ले जा सकते हैं जैसा कि आपने देखा आपके बेटे के जूट बोलने की आदत की वज़े से अभी अभी हमारा तलाग भी हो सकता था हम मौफी चाहते हैं हम हार गए नहीं जापना आप हारे नहीं हमने देखा है कि आदित्य अपने माता पिता से बहुत प्यार करते हैं अब इनका यहीं प्यार आज रात को इनके जूट बोलने की आदत को छुड़वाए अब आप सबको वही करना है जो हम आपसे करने को कहेंगे और हमारी योजना ये या योजना है यजना है बच्चा, बच्चा, आधित्य बट्डा! मा, फिता जी, बच्चा, बच्चा.. बच्चु.. जोनो मुझे. मा, फिता जी.. बच्चा.. बच्चा ओ, बच्चा ओ, हमारे माँ पिता जी को कोई बच्चा ओ क्या हो गया बटा आप इस तरह चिला क्यों रहें दो लोग हमारे माँ पिता जी को उठा के ले कर गए कम से कम अपने माता पिता के बारे में तो आप जूट मत बोलिये हम जूट महीं बोल रहे हैं वो सच्च में माई मापीताची को ले गए आप देख लीजे वो नहीं है बेटा जूट मत लेख हमें परिशान क्यों कर रहे हो जाओ सो जाओ चलो हम लग चलते हैं वो कमरे में नहीं है इस पर हम सच करें अब जाकर रेख लीजे देखिये अभी तो हमें आ रही है नीन हम जा रहे हैं सुने इस बच्चे के जूट के लिए हम अपनी नीन खराब नहीं कर सकते बस बहुत हो गया चलिए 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 हम भी चलते हैं अगर हमाई मापिता जी को कुछ हो गया तो उसके जिमधारी आप पर है हम आपको माफ नहीं करेंगे बेटा आदित्य घर आपके माता पिता को कुछ हुआ तो उसके जिमधार आप खुद होंगे अगर आपको ये हर छोटी-छोटी बात में जूट बोलने के आदित नहीं होती तो शायद ये सब लोग आपकी बात को सच मान लेते और आपके माता-पिता बच चाते हैं लेकिन चली हम चलते हैं आप सही कह रहे हैं हम बहुत गंदे हैं अगर भगवान जी ने हमारे मापिता जी से हमें मिलवा जिया तो हम कभी जूटने बोलेंगे कभी नहीं देखे आदित्य अब आपके माता-पिता जी को सिर्फ भगवान ही बचा सकते हैं कि अप वादा कीजिये हाँ जोड के भगवान से प्रातना कीजिए कि आज के बाद आप कभी झूट नहीं बोलेंगे हो सकता है भगवान जी आपके माता-पिता को लोटा दे अक है कर दो कर दो मां पिता जी आप आगए बगवार ने आवाई सुन ली अब हम कभी जूट नहीं बोलेंगे और हम भी आपसे वादा करते हैं आजित के बेटा कि हम भी आपसे कभी जूट नहीं बोलेंगे नहीं समझें दरसल हम सबने मिलकर यह नाटक चिया था ताक कि आपको इस बात का एहसास हो सके जूट बोलना बुरी बात आपके माता पिता कई नहीं गये थे हम दे दे चुपा के रग्गा था नेकिर इस आदत से बाहर निकलने आपके लिए बहुत जरूरी है वरना कई ऐसा नहों उपरवाला ना करे एक दिन आपके माता-पिता के साथ सच में ऐसा हादसा हो और कोई आपकी बात पे विश्वास ना करे नहीं हम ऐसा होने नहीं देंगे कभी जूट में बोलेंगे बहुत अच्छे आदित्य बहुत अच्छे माफ किजेगा राजा माधव सिंग जी अला यह कैसे क्या है कि आप दोनों अपने रोज बर्रा के सिंदेगी में अपने पडूशियों से अपने रिष्टेदारों से छोटी छोटी बातों पर जूट बोलते हैं जो कि आवश्यक नहीं है और बच्चे अक्सर अपने माबाप को देखकर ही सीखते हैं तो अधित्य ने भी यह सब आप दोनों से सिखा उसे जूट बोलने की आदत आप दोनों के वज़ा से ही हुई है हम आपसे वादा करते हैं पीरवल जी कि आज के बाद हम कोई भी जूट नहीं बोलेंगे है यहाँ राजा जी हम उमारे बच्चे के लिए सब करेंगे अरेा चलनल जेख्योड आ वुदुदुदूम प्रोफ जुल